अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने किचन में बनाएंगे एक ज़बरदस्त किस्म की mutton karahi की रेसिपी और ये कढ़ाई बहुत ही मज़े की बनती है। इसमें हम सिंपल मसाले यूज़ करेंगे और तकरीबन 40 मिनट में हम इसे तैयार कर लेंगे। तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है, इसे लास्ट तक देखना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैं यूज़ करूँगी 1 kg mutton और इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे 3 नॉर्मल साइज़ की प्याज और 8 से 9 पीसेस इसमें जाएंगे गार्लिक के और 2 टेबलस्पून इसमें ऐड करेंगे ginger paste और 2 टेबलस्पून साबुत garam masala, 1 teaspoon हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून सुरह लाल मिर्च। इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे पानी, मुनासिब पानी इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए पका लेंगे। तो पानी अभी काफ़ी मौजूद है और 20 मिनट्स लगेंगे हमारे मीट को गलने में। तो फ्लेम को हम मीडियम में रहने देंगे और इसे 20 मिनट्स के बाद चेक करेंगे। 20 मिनट हो चुके हैं और गोश्त भी हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी जो यनी है इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और यहनी निकालने के बाद हम इसमें 3 से 4 अदद टमाटर लेंगे और उनका पेस्ट बनाकर वो इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखेंगे क्योंकि इसमें कोई भी पानी मौजूद नहीं है और गोश्त जो है वो बहुत जल्दी नीचे लगना स्टार्ट हो जाता है, इसलिए फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। और यहाँ मैं 3 टेबल स्पून ऑयल ऐड कर दूँगी और इसके हम अच्छे से भुनाई कर लेंगे। और यहाँ पर हमने कुछ हरी मिर्चें ली हैं और इनको सेंटर से कट करके इनके अंदर हम किसी भी ब्रांड का कढ़ाई मसाला जो है वो फिल कर लेंगे और इसके बाद हम इन्हें अपनी कढ़ाई में यूज़ करेंगे। तो एक एक करके हम सारी हरी मिर्चों को अच्छे से कढ़ाई में लगा देंगे और अब हम अच्छे से इनकी बुनाई करेंगे। माशाल्लाह हमारी mutton karahi जो है वो ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। बस अब हमने जो यहनी निकाली थी वो इसमें डाल देंगे और इसे मज़ीद 1 मिनट के लिए कुक कर लेंगे और इसके बाद हम इसे सर्व करेंगे।
और अब हम अपनी mutton karahi को गार्निश कर देंगे हरे धनिए और ginger स्लाइसेस के साथ। तो माशाल्लाह हमारी जो mutton karahi है वो बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हुई है और इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी जो रेसिपी है ये पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक एंड शेयर कर दें और इसके साथ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक ऐसी ही मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफिज़।